Hello students, this is Tanushty, so today we will start introduction part of lines, angles and circles, so let's start पहले से ही हम points, straight lines, lines, rays इसके बारे में थोड़ा थोड़ा जानते हैं अभी इस class में हम थोड़ा briefly समझेंगे, ठीक है? तो देखो point क्या है? Point is a location represented by a dot तो point एक location है जो represent किया जाता है dot से, ठीक है? तो देखो, ये dot है, ठीक है? तो इसे हम point बोलेंगे अभी हम एक नाम देते हैं, a तो हम बोलेंगे point a, ठीक है? It represents only position, ठीक है? ये इसका कोई size नहीं होता है, इसका length नहीं होता है, width नहीं होता है, ठीक है? अभी देखो, straight line It has no end points तो देखो, ये है एक straight line ठीक है इसका तो कोई end points है नहीं तो हम यहाँ पे भी इस side से भी extend कर सकते हैं और इस side में भी extend कर सकते हैं ठीक है तो यह हो जाएगा straight line तो A B हम नाम दे देते हैं ठीक है तो symbol for the straight line A B is ऐसे symbol होता है straight line का ठीक है अभी देखो line segment It has two end points तो देखो यहाँ पे एक point और यहाँ पे एक point तो यह हो गया है line segment तो यह हम नाम देंगे A B ठीक है तो यह line segment A B तो यहाँ पे देखो two end points है यहाँ पे एक और यहाँ पे एक ठीक है तो हम यहाँ से और extend नहीं कर सकते हैं और इस side से भी और extend नहीं कर सकते हैं तो वो जाएगा line segment, ठीक है, तो इसे हम represent कैसे करते हैं, ऐसे represent करते हैं, एसे, ठीक है, तो ये हो जाएगा line segment AB, अभी देखो ray, it has one end point, तो इसका one end point होगा, तो ये है एक end point, ठीक है, तो देखो, ये हो जाएगा AB, तो हम इस side से और भी extend कर सकते हैं, पर इस side से extend नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यह आपर एक end point है, ठीक है, तो यह हो जाएगा AB, तो इसे हम कैसे represent करते हैं, हैसे represent करते हैं, ठीक है, ऐसे represent करते हैं, अभी देखो angles and their classification, तो first हम angles समझते हैं two rays with a common end point form an angle तो two rays हम draw करेंगे जो कि जिसका common end point एक होगा तो यह common end point है तो हम two rays ऐसे draw करेंगे तो यह form करेगा एक angle अभी हम नाम दे देंगे तो यहाँ पर हम देंगे A, B और यह C तो हो जाएगा C, A, B एक angle अभी देखो यह जो common end point है यह हो जाएगा vertex तो A हो जाएगा vertex अभी देखो C, A, B is an angle whose two arms are the rays A, B and A, C तो यह एक angle है तो इसका arms क्या हो जाएगा यह rays ही arms हो जाएगा तो हम बोलेंगे A, B और A, C को arms बोलेंगे ठीक है तो A, B और A, C को हम arms बोलेंगे ठीक है अभी देखो तो angle को हम कैसे represent करते हैं symbol क्या है ऐसे अभी हम angle को ऐसे represent करेंगे तो angle C, A, B ठीक है C, A, B ऐसे हम लिखेंगे जो angle है A तो वो बीच में रहेगा ठीक है यह और हम ऐसे भी बोल सकते हैं और angle A ठीक है यह है angle तो यह बीच में रहेना चाहिए ठीक है तो ऐसे हम रिप्रेजन करते हैं ठीक है अभी इसका कोई एक मेजर तो रहे गाई मेजर्मेंट तो यहां पर सपोज है 30 डिग्री तो हम क्या बोलेंगे angle C, A, B is equal to 30 डिग्री तो यह 30 डिग्री है तो हम ऐसे लिखते हैं ठीक है तो अभी देखो क्या क्या एंड़ से तो fud आराइंगल राइंगल क्या है एन अंगल पर मेजरेशन नउच डिग्री तो हम राइट अंगल कौम हम् राइंगल को बोलेंगे तो 90 डिग्री कैसा लिखता एशा बी में तॉम ठीक है तो यह हो जाएगा right angle तो इसे हम अगर नाम दे दे ABC ठीक है तो इसे हम बोल सकते हैं इस angle का arms क्या है AB और BC तो AB और BC perpendicular to each other ऐसे भी हम बोल सकते हैं ठीक है right angle होने से perpendicular भी होता है ठीक है अभी next देखो acute angle acute angle क्या है an angle is called an acute angle if its measure is less than 90 degree तो 90 degree से जो छोटा angle है उसे हम बोलेंगे acute angle तो देखो 90 degree से छोटा angle suppose 45 degree ठीक है तो ABC तो यह 45 degree है तो इसे हम क्या बोलेंगे इसे acute angle बोलेंगे अभी देखो obtuse angle an angle is called an obtuse angle if its measure is greater than 90 degree but less than 180 degree तो obtuse angle कौन सा angle होगा जो 90 degree से बरा होगा पर 180 degree से छोटा होगा तो देखो 90 degree से बरा 90 degree से बरा तो suppose 110 degree but less than 180 degree 180 degree कितना है 180 degree यह पूरा 180 degree है यह 90 degree अगर हुआ तो यह पूरा 180 degree है ठीक है 180 degree से छोटा होगा ठीक है तो यह हो जाएगा obtuse angle अब देखो straight angle an angle is called a straight angle if its measure is 180 degree तो जो angle 180 degree है उसे हम straight angle कहेंगे तो 180 degree कैसा है ऐसा है 180 degree तो यह हो जाएगा ठीक है तो हम एक नाम दे देते हैं तो यह ABC ठीक है तो ABC है straight angle जिसका measure है 180 degree ठीक है तो अभी देखो equal angles two angles are called equal if their measures are equal दो angles कब equal होगा जब उसका measures equal होगा suppose एक 45 degree है एसा है 45 degree ABC और एक है ऐसा है ठीक है ऐसा तो यह है PQR यह भी 45 degree है तो यह क्या हो जाएगा यह equal angles हो जाएगा तो हम ऐसे लिख सकते हैं angle ABC is equal to angle PQR ठीक है यह equal angles हुआ है तो इसे हम ऐसे represent कर सकते हैं इसे हम बोल सकते हैं अभी देखो complementary angles और supplementary angles तो complementary angles first देखो अब pair of angles are called complementary to each other if the sum of their measures is 90 degree that is one right angle तो देखो अगर दो angles की sum 90 degree हुआ तो एक angle और एक angle की complementary angle हो जाएगा सपोस देखो 60 degree plus 30 degree तो दो angles का sum 90 degree है तो 60 degree हो जाएगा 30 degree का complementary angle और 30 degree हो जाएगा 60 degree की complementary angle तो अभी हम कैसे complementary angle find करेंगे तो rule है suppose 60 degree angle की complementary angle हमें find करना है तो कैसे हम करेंगे the complementary angle is equal to 90 degree minus the given angle तो complementary angle 6 degree का हम कैसे find करें 90 degree से ये subtract कर देंगे तो 90 degree से 60 degree subtract करने से देखो 30 degree आ जाएगा तो 60 degree का complementary angle किया है 30 degree तीक है अभी 30 degree अगर आ रहा तो 90 degree से 30 degree हम subtract करने से 60 degree आ जाएगा तो ऐसे हम complementary angles find करेंगे अभी देखो supplementary angles a pair of angles are called supplementary to each other if the sum of their measures is 180 degree that is one straight angle तो अगर दो angles की sum 180 degree है तो एक angle को हम और एक angle की supplementary angle बोलेंगे ठीक है suppose 100 degree plus 80 degree तो sum करने से क्या होगा 180 degree तो हम बोलेंगे 100 degree 80 degree का supplementary angle है और 80 degree 100 degree का supplementary angle है ठीक है तो हम supplementary angles कैसे find करेंगे तो the supplementary angle is equal to 180 degree minus the given angle suppose 100 degree का हम supplementary angle लिका लेंगे तो क्या हो जाएगा 180 से हम subtract करेंगे ठीक है तो हो जाएगा 80 degree देखो 100 degree का supplementary angle क्या है 80 degree देखो similarly 80 degree का क्या हो जाएगा 100 degree अभी देखो हम adjacent angles समझेंगे तो देखो two angles are called adjacent if they have the same vertex common arm and the other arms of the two angles on the opposite sides of the common arm तो देखो ये दो angles है एक angle है SQR ये और एक angle है PQR ठीक है अभी ये दो angles को हम कब adjacent angles बोलेंगे जब they have same vertex तो same vertex है Q ठीक है अभी देखो common arm तो RQS का arms क्या है QS और QR ठीक है और PQR इस angle का arms क्या है PQ और QR तो common arm कौन सा हुआ QR ठीक है common arm है अभी देखो और जो other arms है QS और QP ये common arm की opposite sides में ठीक है तो हम इस दो angles को बोलेंगे adjacent angles तो adjacent angles क्या हुआ PQR and RQS ठीक है ये और ये हो जाएगा adjacent angles अभी देखो vertically opposite angles if two straight lines intersect at a point they form two pairs of opposite angles each pair of opposite angles are called vertically opposite angles तो देखो दो straight line AB और एक straight line CD तीक है दो straight lines जब intersect कर रहा है ओ पॉइंट में तो क्या हो जाएगा ये opposite angles है तो ये एक pair हो जाएगा इसे हम vertically opposite angles बोलेंगे और एक pair क्या हो जाएगा ये और ये हो जाएगा ठीक है ये दो भी opposite angles है तो एक pair ये है और एक pair ये है तो इसे हम vertically opposite angles बोलेंगे तो क्या क्या हो जाएगा देखो angle AOC and angle BOD ठीक है ये एक pair है इसे हम क्या बोलेंगे vertically opposite angles और एक pair क्या है एंगल AOD and angle COB ठीक है और एक pair है ये pair up opposite angles ये एक pair up opposite angles है और एक pair up opposite angles ये है तो इसे हम vertically opposite angles बोलेंगे ठीक है इसे और इसे एक property है vertically opposite angles का ठीक है ये important property है ये हमें याद रखना है देखो if two straight lines intersect the measures of the vertically opposite angles are equal तो अगर दो straight lines intersect करता है तो वो जो vertically opposite angles form करेगा वो हो जाएगा equal ठीक है सपोस देखो ये दो lines intersect करेगा ठीक है तो ये AB है और ये CD है तो ओ point में intersect करता है ठीक है तो यहाँ पर देखो ये है दिया हुआ है angle COB 40 degree ठीक है तो अगल AOD हमें निकालना है तो हम कैसे निकालेंगे ये property यूज करके तो property as a property हमें पता है अगर दो lines intersect करता है तो vertically opposite angles जो form होता है वो equal हो जाता है यहाँ पर तो intersect किया है तो ये दो angles same है equal है तो हो जाएगा देखो angle AOD is equal to angle BOC is equal to 40 degree ठीक है तो ये भी 40 degree और ये भी 40 degree हो जाएगा ठीक है इस chapter की introduction मैं दोनों parts में करूंगी तो ये था part 1 और इस introduction part की जो related जो exercise है उसके video की link मैं नीचे description box में दे दूंगी तो आप लोग जाके देख लेना